मध्यप्रदेश के उजयन में महाकाल लोक के लोकारपन के बाद भक्तों का ताता लगा हुआ है अब एक नई सुविधा यहां के श्रद्धालूं को मिलने जा रही है महाकाल लोक की पार्किंग अब स्मार्ट सुविधाओं से लेस होगी इसका संचालन करने के लिए स्मार्ट सिटी निजी एजनसी के हाथों में इसकी कमान देगी इसके लिए टेंडर प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है उमीद है कि नवंबर चार तक सब फाइनल होने के बाद पार्किंग का संचालन शुरू हो जाएगा इसके बाद श्रद्धालू आने से पहले ही पार्किंग की बुकिंग करवा सकेंगे उजैन के महाकाल दर्शन और महाकाल लोक में आने वाले श्रद्धालू के लिए स्मार्ट पार्किंग की सुविधा मिलने वाली है पिशले तीन दिनों से गुजराथ, महाराश्ट, दिली वा अन्य प्रदेशों से आने वाले श्रधालों के कारण भारी भीर देखने को मिल रही है जिसके चलते कई घंटों तक जाम भी लगा रहता है वहीं श्रधालों भी पार्किंग के लिए परिशान होते देखे गए है इन सभी को देखते हुए स्मार्ट सिटी में फैसला लिया गया है कि महाकाल लोग के लिए जो पार्किंग बनाई गई है वो स्मार्ट तरीके से संचालित की जाए इसके लिए बकाइदा एक नीजी एजंसी को इसकी कमान दी जाएगी जिसकी तैयारिया शुरू कर दी गई है और टेंडर प्रक्रिया भी जारी कर दिया गया है महाकाल लोग पहुशने वाले श्रद्धालू के लिए पारकिंग बुकिंग पर छूट मिलेगी वहीं ऑनलाइन बुकिंग भी हो पाएगी इस पार्किंग में पहले से बुकिंग करने पर शुल्क में छूट मल सकती है यह सुविधा इसलिए दी जारी है ताकि श्रद्धालू पहले से पार्किंग बुक करा सके